सभी विद्यार्थियों का साहित्यिक क्लासेज चैनल में हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, अभी जैसे कोरोना महामारी का समय चल रहा है, दूसरी लहर चल रही है, इस लहर में आप अपना स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए सभी अध्ययन में भी लगे रहें। और तभी मैंने ये सोचा कि अब मैं थोड़ा थोड़ा अपने आप को स्वस्थ फील कर रहा हूँ, तो आप सभी के लिए छोटे छोटे वीडियोस बना करके और अपन रिवीजन करें ताकि परीक्षा के समय बहुत ही काम आए। तो हम शुरू करते हैं। जैसे कल अपन ने हिंदी साहित्य का प्रथम वीडियो रिवीजन क्लासेस भाग प्रथम के नाम से अपन ने शुरू किया। आज हम हिंदी अनिवार्य का रिवीजन क्लासेस भाग प्रथम शुरू करते हैं, जिसमें पद्य भाग के जितने भी पाठ है, जैसे आपके छः पार्ट तक जो उषा कविता है शमशेर बहादुर सिंह की लिखी हुई, वहाँ तक के प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा और मनोरंजन के साथ साथ आप इसमें बहुत कुछ सीख पाएंगे। परीक्षा आपकी निश्चित रूप से होनी है और उस परीक्षा की तैयारी के लिए थोड़ा थोड़ा हम यदि रिवीजन करेंगे तो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही अच्छा होगा। मात्र आपको 20 या 25 मिनट निकालने हैं और उस 20 या 25 मिनट में आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। इसके लिए मैंने शुरू किया है आप सभी के लिए रिवीजन क्लासेस। रिवीजन क्लासेस में हम पहले छोटे छोटे प्रश्न पढ़ेंगे, उसके बाद में बड़े प्रश्न पढ़ेंगे, उसके बाद लघुत्तरात्मक पढ़ेंगे, उसके बाद निबंधात्मक पढ़ेंगे। तो चार प्रकार के जो वीडियोज़ हैं, चार प्रकार के जो प्रश्न हैं, उन सभी प्रश्नों को हम शीघ्र ही हल कर पाएंगे और अपनी जो नींव मजबूत करने के लिए, अपनी शैली को मजबूत करने के लिए, अपनी पढ़ाई को मजबूत करने के लिए, अपनी सफलता को और अधिक निखारने के लिए अपन शुरू करते हैं। तो आइए आज का वीडियो अपन शुरू करते हैं और आज के वीडियो में देखते हैं क्या क्या होता है, कौन-कौन से प्रश्न आपको आते हैं। तो आप सभी से अनुरोध करना चाहूँगा कि आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। वीडियो में व्हाट्सएप ग्रुप के नंबर भी दिए गए हैं, नंबर लिखवाए गए हैं, आप वहां से नंबर लिख लें और नंबर लिख करके व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए आप आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप से मैसेज कीजिए। अपना नाम, विषय का नाम, यानी कौन-कौन से विषय आपको पढ़ने हैं। जैसा कि आप जानते हैं, अपने यहाँ से हिंदी साहित्य, हिंदी अनिवार्य, राजनीति विज्ञान और अंग्रेजी, इन चार विषयों का अध्ययन आपके लिए करवाया जाता है और चारों विषयों की संपूर्ण सामग्री है वो वैसे इस पर अपलोड की गई है, यूट्यूब पर अपलोड है, लेकिन फिर भी अब हम प्रश्नोत्तर वीडियोस चला रहे हैं। प्रश्नोत्तर के माध्यम से अपन देखते हैं कि अपनी तैयारी कितनी है, आपकी तैयारी भी हो जाती है और वीडियोस के माध्यम से तैयारी भी हो जाती है और यदि मान लो कोई भूल चूक रह गई हो वो भी सुधार में हो जाती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आप साथ साथ उनको हल करते जाएं कि आप देखें कि आपको कितना इनमें से आता है। अवश्य आप देखें, आप अपने घर में रहे, स्वस्थ रहें और स्वास्थ्य पहला धन है। स्वस्थ यदि आप हैं तो ही आपके लिए पढ़ाई काम की है, अन्यथा कुछ भी नहीं है। इसलिए आप अपने आप को स्वस्थ रखते हुए पढ़ाई पर ध्यान दें, थोड़ा थोड़ा हम पढ़ें और पढ़ते हुए अपनी मंजिल की तरफ बढ़ें, अपनी सफलता को निखारें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो लॉकडाउन में रिवीजन क्लासेस। आइए शुरू करते हैं लॉकडाउन में रिवीजन क्लासेस हिंदी अनिवार्य कक्षा 12th भाग प्रथम। भाग प्रथम में हम क्या-क्या पढ़ेंगे देखिए। इसमें सबसे पहले अपन देख रहे थे कि जो छोटे प्रश्न है उससे शुरू करें, उसके बाद बड़े प्रश्न, इसी प्रकार आगे बढ़ते बढ़ते हम पूरा रिवीजन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। पहले प्रश्न में क्या है। पहला प्रश्न देखिए, आपके इसमें पूछा गया है कि सूरदास की भक्ति मानी गई है। सूरदास की भक्ति कैसी मानी गई है? सखा भाव की, दास्य भाव की, माधुर्य भाव की, कांता भाव की, इनमें से कौन सी है? तो इसकी भक्ति मानी गई है सखा भाव की। इसका उत्तर होगा ए। आप, आप भी इसमें अपना, अपनी तैयारी को परख सकते हैं कि मेरी तैयारी कितनी है। तो आपके ये जो पद्य भाग है, पद्य भाग के पूरे पाठ इसमें शामिल किए गए हैं, तो आप ध्यान रखें, साथ साथ आप भी इनको हल करते चलें। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, सूरदास ने अंखियों को भूखी बताया है। किसके लिए भूखी बताया है? प्राकृतिक सौंदर्य के लिए, सुरमा लगाने के लिए, नींद लेने के लिए और हरिदर्शन की भूखी। मतलब किसकी भूखी है? और वो है हरिदर्शन की भूखी, और इसका उत्तर है द. अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, गोपियों ने करुई ककरी किसे बताया है? करुई ककरी किसको बताया है? उद्धव को बताया है, श्री कृष्ण को बताया है, अपने जीवन को बताया है या योग को बताया है? तो इसका उत्तर आप देख ही रहे हैं, घ है इसका जो है योग है, उसे गोपियां कहती है कि ये हमें कड़वी ककड़ी के समान लगती है। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है वह है, गोपियां योग की शिक्षा देने को कहती है। किसको कहती है? कि उद्धव से कहती है कि आप शिक्षा उन्हें दीजिए, पुरुषों को, अस्थिर मन वालों को, साधु संतों को, मथुरा की नारियों को, इनमें से किसको देने के लिए कहती है? और वो है अस्थिर मन वाले को। यानी एक पद में सूर ने कहा है कि ये तो सूर तिन्हें ले दीजिए जिनके मन चक्री, अर्थात जिनका मन अस्थिर हो। इसमें उत्तर होगा ख। अगला प्रश्न देखिए, गोपियों ने स्वयं को क्या बताया है? स्वयं को बताया है श्रेष्ठ जाति की, छोटी जाति की, सच्ची प्रेमिका, श्री कृष्ण की दास, क्या बताया है? और उन्हें बताया है छोटी जाति की। इसका उत्तर ख होगा। साथ साथ आप भी हल करते चलें।
गोपियां किसकी माता को धिक्कार योग्य कहती है? किसकी माता को धिक्कार योग्य कहती है? जो कायर है, जो योग साधना करता है, जो कृष्ण से विमुख है, जो निर्गुण के उपासक है। इसमें से किसको बताया है? जो कृष्ण से विमुख है, अर्थात जो श्री कृष्ण का भजन नहीं करते हैं उनकी माँ को धिक्कार है, ऐसा गोपियां कहती है। अगला प्रश्न देखिए, गोपियों ने सूखी सरिता किसे कहा है? उद्धव के योग संदेश को, अपने हृदय को, और श्री कृष्ण के व्यवहार को, और ब्रज जीवन को। सूखी सरिता किसे कहा है? उद्धव के योग संदेश को नहीं, अपने हृदय को। यानी गोपियां जो है वो एक जगह ये कहती है कि हमारा जो हृदय है वो उस सूखी सरिता के समान है जिसमें नाव नहीं चल चल सकती, अर्थात जिसमें नाव है वो नहीं चलती। तो इसमें उत्तर इसका खय ही होना चाहिए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपके कि रहीम के काव्य की सर्वाधिक प्रमुख विशेषता क्या है? सामासिकता, श्रृंगारिकता, नीति प्रवणता और अनुभव संकुलता। और इसमें है आपके समासिकता। समासिकता का मतलब है कि ये जो रहीम है इनकी इन्होंने बहुत ही अच्छा भी कहा, नीति प्रवणता भी है, भाव प्रवणता प्रवणता भी है। तो इसमें समासिकता बताया गया है रहीम के काव्य की प्रमुख विशेषता। समासिकता मतलब संक्षेप में बहुत कुछ कह देना। विपत्ति में धन किसकी तरह लुप्त हो जाता है? प्रातःकालीन तारों की तरह, मित्र की तरह, दुश्मन की तरह, हवा की तरह। तो इसका उत्तर प्रातःकालीन तारों की तरह ए होगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न देखिए, कवि के अनुसार मूल को सींचने का क्या परिणाम होता है? वृक्ष का तना पुष्ट होता है, डालें बढ़ती है, पत्ते हरे भरे रहते हैं, सारा वृक्ष फलता फूलता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा घ, सारा वृक्ष फलता फूलता है। अगला देखिए, बांवरे पड़ने के बाद नदी में सिरा देते हैं, किसको सिरा देते हैं? हवन भस्म, घी भस्म को, दुल्हे के मोड़ को, कंगनों को और पूजा सामग्री को। किसको? दुल्हे के मोर को, नदी सिरावत मोर, यानी इसमें होगा ख। क्या होगा? ख। देखिए आपकी सुविधा के लिए nine six one zero two zero eight two nine five इन पर आपके व्हाट्सएप ग्रुप का निर्माण भी किया गया है। आप ये इन नंबरों पे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं और जो भी सूचना होती है एग्ज़ाम से संबंधित सारी अपडेट है वो आपके इस व्हाट्सएप ग्रुप पर आती रहती है, तो आप इससे जुड़ जाइए। आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। सब्सक्राइब कर लोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
काक और पिक की पहचान होती है वर्षा ऋतु में, वसंत ऋतु में, शरद ऋतु में और शीत ऋतु में। इसमें कब होती है काक और पिक की पहचान कब होती है? इसमें वसंत ऋतु में। वैसे वर्षा ऋतु भी हो सकता है, लेकिन अपन जैसे रुत बसंत के माँ बसंत ऋतु में इसकी पहचान हो जाती है। अगला है, मथने पर मक्खन नहीं निकलता है, कहाँ से? ठंडे दूध से, गर्म दूध से, फटे हुए दूध से, मीठे दूध से। किससे नहीं निकलता है? फटे हुए दूध से नहीं निकलता है, फटे हुए दूध से नहीं निकलता है। इसमें गया होगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न देखिए, जीभ की बकवाद का फल भुगतना पड़ता है, किसको भुगतना पड़ता है? किसको भुगतना पड़ता है? हाथों को, पीठ को, आंखों को, सिर को। किसको? जूती खात कपाल, अर्थात सिर को भुगतना पड़ता है। अगला देखिए, सज्जनों की तुलना रहीम ने किससे की है? किससे की है? सूर्य से, चंद्रमा से, मोतियों के हार से, उपयुक्त तीनों से। नहीं, मोतियों के हार से की है। रूठे सजन मनाइए, जो रूठे सो बार, रहीमन फिर फिर पोइए, टूटे मुक्ता हार। तो इसमें मोतियों के हार से की गई है। बिहारी सतसई में किस रस की प्रधानता है? शांत रस की, श्रृंगार की, वीर की, हास्य की। और इसमें प्रधानता है श्रृंगार रस की। अगला देखिए, बिहारी की काव्य शैली कैसी है? मुक्तक काव्य शैली, खंड काव्य शैली, गीति काव्य शैली और प्रबंध काव्य शैली। और इसकी काव्य शैली है मुक्तक काव्य शैली। अच्छी तरह से आपका रिवीजन हो जाएगा। तो वा तो पर वारो उर्वशी वे उर्वशी समान, दोहे में अलंकार है। इसमें श्लेष और उपमा अलंकार है। कौन सा है? श्लेष और उपमा। उर्वशी के दो तीन अर्थ है। उर्वशी का एक अप्सरा भी है और एक हृदय में बसी हुई, एक और एक उर्वशी का अर्थ है जो आभूषण है, आभूषण से संबंधित है, तो श्लेष भी है और इसमें समान यानी उपमा अलंकार भी है। अगला प्रश्न, श्याम रंग में डूबकर चित्त कैसा हो रहा है? कैसा हो रहा है? काला, उजला, भद्दा, प्रसन्न। कैसा हो रहा है? उजला हो रहा है। और इसमें विरोधाभास अलंकार होता है, उजला, इसका उत्तर ख है। अगला प्रश्न देखिए, श्याम शरीर पर पीताम्बर धारण किए कृष्ण कैसे लगते हैं? मानो नील कमल के बीच पराग हो, मानो काले बादलों के बीच सूर्य हो, मानो नीले आकाश में इंद्रधनुष हो, मानो नीलम की शिला पर प्रातःकाल सूर्य की धूप पड़ रही हो, मनो नीलमणि शैल पर आतप प्रयोग प्रभात। इसका उत्तर क्या होगा।
बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न शामिल किए गए हैं। गोपियों ने श्री कृष्ण की बंसी छिपा ली, क्या कारण है? बंसी से द्वेष के कारण, कृष्ण का ध्यान आकर्षित करने के लिए, बातें करने के लिए, कृष्ण को तंग करने के लिए। आपने एक दोहा पढ़ा होगा, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे बवनी हंसेर then कहे नट जाए। तो इसमें बातें करने के लिए होगा, इसका उत्तर घ हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न देखिए, किसी अंक के आगे बिंदी लगाने पर अंक हो जाता है दुगुना, दस गुना, शून्य, पाँच गुना, तो वो हो जाता है ख हो जाएगा इसका दस गुना। अगला प्रश्न देखिए, बनत शब्द का क्या अर्थ है? बनत का अर्थ है कविता, कहना, सजना, खनकना, और इसका अर्थ है कहना। क्या अर्थ है? कहना। कवि भूषण के अनुसार धरती का भार टिका हुआ है कछुए की पीठ पर, शेषनाग की फन पर, शिवाजी की भुजाओं पर, औरंगजेब की भुजाओं पर। कवि भूषण के अनुसार शिवाजी की भुजाओं पर, इसका उत्तर से हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, धूल की अधिकता से सूर्य कैसे लगता है? चंद्रमा के समान, तारे के समान, दीपक के समान, हीरे के समान, और वो लगता है तारे के समान। उत्तर उसका ख हो जाएगा। शिवाजी का अवतार हुआ है क्या करने के लिए? दुश्मनों का विनाश करने के लिए, राज्य विस्तार के लिए, जगत के भरण पोषण के लिए, देश की स्वतंत्रता के लिए, जगत के भरण पोषण के लिए। इसका उत्तर गया हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, बादलों पर प्रभुत्व किसका है? इंद्र का है, एक सूर्य का है, एक समुद्र का है, एक वायु का है, और बादलों पर प्रभुत्व होता है वायु का। उत्तर इसका घ हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भूषण ने शिवाजी का दावा बताया है महाराष्ट्र पर, दिल्ली पर, सारे भारत पर, औरंगजेब के सारे राज्य पर, जहाँ जहाँ पातशाही तहाँ शेर शिवराज को, तो यहाँ पर गह है इसका उत्तर औरंगजेब के सारे राज्य पर। कवि भूषण के अनुसार पृथ्वी का भार टिका हुआ है किस पर? हिमालय पर्वत पर, शेषनाग की फन पर, शिवाजी की भुजाओं पर, कछुए की पीठ पर, तो इसका उत्तर तीन नंबर हो जाएगा शेषनाग की भुजाओं पर। अगला प्रश्न देखिए, कवि भूषण ने जल पर सदा किसका प्रभुत्व माना है? जल पर शिवाजी का, दावाग्नि का, बड़वाग्नि का, सिंह का, किसका माना है? जल पर बड़वाग्नि का। जल पर बड़वाग्नि का होता है और वृक्षों पर दावाग्नि का होता है और हाथियों के झुंड पर सिंह का होता है। अगला प्रश्न देखिए, उषा कविता में क्या है? सूर्योदय का वर्णन, सूर्यास्त का वर्णन, बादलों के सब चित्र, सवेरे की लालिमा का वर्णन। तो इसमें सवेरे की लालिमा का वर्णन है, उषा का वर्णन है, इसमें उत्तर इसका दय हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, जादू टूटता है उषा का, में जादू का अर्थ क्या है? तमाशा, खेल, आकर्षण, भोर का दृश्य। और जादू टूटता है मतलब इसका आकर्षण, इसका उत्तर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भोर का भोर के समय आकाश लगता है या आकाश कैसा है? काला, नीला, लाल, पीला, कैसा है? नीला। इसमें उत्तर हो जाएगा ख। कवि ने लाल केसर कहा है, किसको कहा है? केसर की क्यारी को, लाल फूलों को, उषा की लालिमा को, शिला शिल के रंग को, उषा की लालिमा को। इसका उत्तर घ हो जाएगा, ग हो जाएगा, तीन नंबर। उषा कविता में कवि ने स्लेट किसे कहा है? भोर के आकाश को, धरती को, बच्चों के लिखने की स्लेट को, चौके को। इसमें किसने कहा है? भोर के आकाश को। इसका उत्तर क्या हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कवि ने नीले जल में गोर झिलमिल दे में वर्णन किया है, किसका वर्णन किया है? किसका वर्णन किया है? हिलते हुए सरसों के फूलों का, नीले जल में नहाती गोर स्त्री का, नीले आकाश में छाए पीले प्रकाश का, प्रातःकाल के धुंधले प्रकाश में दूर जलती आग का, किसका वर्णन किया है? खया है इसमें नीले जल में नहाती गोरी स्त्री का, इसका उत्तर खया हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, उषा कविता की प्रमुख विशेषताएं क्या है? भोर के नभ का वर्णन है, अलंकार योजना है, नवीन बिंब योजना है और भाषा शैली है। प्रमुख विशेषताएं क्या है? तो वैसे ये चारों ही विशेषताएं हैं, अलंकार भी है इसमें, नवीन बिंब भी है और भाषा शैली भी है। लेकिन यदि हम प्रमुख विशेषता इसकी देखें तो इसमें नवीन बिंब योजना है। क्या है? नवीन बिंब योजना है। कवि शमशेर बहादुर ने भोर के आकाश को कैसा बताया है? नीले शंख के समान, लीपे हुए चौके के समान, केसर लगी काली शिल के समान, उपयुक्त सभी के समान। तो इसमें तीनों ही है, नीले शंख के समान भी बताया, लीपे हुए चौके के समान भी बताया है और केसर लगी काली शिल के समान भी बताया है। तो इसमें ये तीनों ही सही है, अर्थात इसका उत्तर चार नंबर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, उषा के जादू टूटने का अर्थ क्या है? सूर्योदय हो जाना, आकाश का नीले शंख के समान हो जाना और अंधेरा दूर हो जाना, उपयुक्त सभी। इसमें क्या है? सूर्योदय हो जाना। इसका उत्तर एक नंबर है, सूर्योदय होने पर ही उषा का जादू टूटता है। और अंतिम प्रश्न है आपके, शमशेर बहादुर सिंह किस प्रकार के कवि हैं? छायावादी हैं, रीतिकालीन कवि है, प्रयोगवादी है, एक नई कविता के कवि है, कौन से हैं? और ये मुख्यतः प्रयोगवादी कवि माने जाते हैं। नंबर तीन इसका उत्तर होगा।
आज बस इतना ही। ये भाग प्रथम है, यानी प्रथम वीडियो है, प्रथम है तो प्रथम वीडियो यानी भाग प्रथम है इसका। अब भाग द्वितीय आएगा, तृतीय आएगा, मतलब इस प्रकार आपकी जो अनिवार्य हिंदी कंपलसरी का जितना भी कोर्स है वो आपके लिए हो जाएगा। Nine six one zero two zero eight two nine five पर आपके लिए व्हाट्सअप ग्रुप का निर्माण भी किया गया है, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप पाठ को पूरा देखें, पूरा पढ़ें भी, ताकि आपके लिए बहुत अच्छा रहे। आज बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।